Welcome six class students. आज जो हमारा साइंस का टॉपिक रहेगा वो आपका यूनिट फोर रहेगा, सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स। इस चैप्टर को आज हम स्टडी करेंगे और इसमें जानेंगे कि इस चैप्टर का हम बुक में रीडिंग करके फिर उसके बाद इसके बाद हम समरी करेंगे। समरी के बाद जो हमारा मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पार्ट इस वीडियो का रहेगा वो हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसके एक्सरसाइज के पीछे जो जो दिए गए हैं क्वेश्चन हैं उनको हम सॉल्व करेंगे। और सबसे लास्ट में जो आपको ये सबसे इंटरेस्टिंग, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें, इसमें हमने फिर आपको प्रोवाइड कर रखे हैं जो क्वेश्चन हमने एक्सरसाइज में करेंगे उनके आंसर आपको इस वीडियो के अंत में दिए गए हैं। तो आपको कहीं और इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस वीडियो को अच्छी तरह पढ़ लेते हैं तो इस पूरे का पूरे यूनिट का आप बहुत अच्छी तरह से रीडिंग कर पाएंगे और अच्छे मार्क्स प्राप्त कर पाएंगे। तो तो let us start the topic sorting materials into groups. Groups होता है समूह बनाना, मटेरियल मैंने वस्तुओं का, और सॉर्टिंग हमने उनको छांटना है। सॉर्टिंग का मतलब होता है कि हमने उन्हें छांटना है और फिर हमने उनकी एक ग्रुप्स बनाना है, मटेरियल मैंने जितने भी वस्तुएं हैं। तो सबसे पहला जो यहाँ पे टॉपिक है 4.1 ऑब्जेक्ट अराउंड अस, हमारे पास आसपास की वस्तुएं। तो हम जानते हैं कि हम अपने आसपास की वस्तुएं अगर हम नज़र दौड़ाएं तो we see around us a chair, कुर्सी, ब्लॉक कार्ट और cycle, cooking utensils, books, crows, toys, water, stones and many other object. इन सब चीज़ों से आप भली भांति जानते हैं कि आप चारों ओर नज़र दौड़ाएंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो वस्तु जो है हमें दिखाई देंगी। All these objects have different shape. जितने भी हम वस्तु देखें तो प्रत्येक वस्तु की अपनी एक आकृति है, उसका अपना एक रंग है और एक अपना यूज़ है। तो यहाँ पे इसे आपकी बुक्स में दे रखा है, यहाँ पे group of object around us, हमारे चारों ओर जो कुछ एक वस्तुओं की लिस्ट यहाँ पे दे रखी है। तो इसमें गिलास है, फिर इसके बाद टॉयज़ है, मोबाइल फ़ोन है, तो और उसके बाद आपका ज्योमेट्री बॉक्स है, लॉक है। तो इस प्रकार अनेक वस्तुएं जो हम देखते हैं वो हमारे चारों ओर पाई जाती हैं। Look around and identify object. अगर हम इनको देखें और हम पाएंगे कि कुछ वस्तुओं की जो शेप है वो क्या है, राउंड है, गोल आकृति है, जैसे रबड़ बॉल है, फुटबॉल है, ग्लास मार्बल है। इसी तरह हम देखते हैं कुछ एक वस्तुएं हैं जो हम उनको ईटेबल हैं, जिन्हें हम खा सकते हैं, एप्पल, मैंगो जो कि राउंड शेप में होते हैं। और कुछ अन्य चीज़ें अर्थन पिक्चर जो हमारे घर में होता है, घड़ा जिसमें हम पानी पीते हैं तो वो भी राउंड शेप का होता है। तो इस प्रकार हमारे हम अगर अपने चारों ओर देखें तो बहुत सारी वस्तुएं जो हैं वो कुछ एक वस्तुएं जो हैं groups of object that are made of plastic, जो प्लास्टिक की बनी होती हैं, जैसे बकेट, लंच बॉक्स है, टॉयज़ है, वाटर कंटेनर है, पाइप्स हैं और मैनी सच ऑब्जेक्ट। बहुत सारी ऐसी ऑब्जेक्ट हैं जिन्हें हम देखते हैं कि वो प्लास्टिक की बनी होती हैं। तो ऑब्जेक्ट जो होती हैं, वस्तु जो होती है on the basis of their shape, उनका हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं उनकी आकृति के अनुसार और the material they are made of, और किस मटेरियल से वो बनी हुई हैं। तो all object around us are made of one or more. कुछ एक वस्तुएं हमारे चारों ओर ऐसी होती हैं जो कि एक मटेरियल के बिना ना छोड़ के बल्कि बहुत सारे मटेरियलों से बनी होती है। ग्लास है, मेटल है, प्लास्टिक है, वुड, कॉटन, पेपर, मड और सॉइल। इस प्रकार हम जब चारों ओर एक नज़र दौड़ाते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे पास अनेक वस्तुएँ जो हमारे जिनकी शेप अलग है और किस मटेरियल से बनी हुई हैं। तो इस प्रकार आपका जो ये फर्स्ट टॉपिक इसमें, अब दूसरा टॉपिक है इसमें कि टेबल है, table 4.1 object and material they are made of, कि ऐसी कौन सी वस्तुएं हैं जो किस मटेरियल से बनी हुई हैं। जैसे ऑब्जेक्ट का नाम यहाँ दे रखा है, material they are made of. Plate, थाली जिसे हम कहते हैं, स्टील, ग्लास, प्लास्टिक, इस तरह की थाली जो है वो स्टील से बनी होती है, ग्लास की बनी होती है, प्लास्टिक की बनी। पेन, पेन जो हमारा वो प्लास्टिक का भी हो सकता है, मेटल का भी हो सकता है। पेंसिल है वो प्लास्टिक की हो सकती है, इस तरह लकड़ी की भी हो सकती है। इस प्रकार दूसरा जो टेबल आपकी बुक्स में है, different type of object that are made from same material, जो कि एक ही प्रकार की वस्तु से बनी होती है। मटेरियल यहाँ दिया गया है। Object made of these material, किससे? वुड, लकड़ी, लकड़ी से क्या क्या बन सकता है? Chair, table, plough, bullock cart and wheels, पहिए, हल, कुर्सी, मेज, इस प्रकार लकड़ी। कागज़ से बुक्स बनती है हमारी, नोटबुक्स बनती हैं, न्यूज़पेपर होता है, टॉयज़ होता है, कैलेंडर एक कागज़ से बना होता है। लेदर से हम क्या क्या बना सकते हैं? शूज़ बना सकते हैं, बैग बना सकते हैं, बेल्ट होती हैं। प्लास्टिक से बकेट, टॉयज़, कप, कॉटन से क्लोथ्स बने होते हैं, थ्रेड्स धागे बने होते हैं। तो इस प्रकार मटेरियल एक है मगर उससे बनने वाली ऑब्जेक्ट डिफरेंट डिफरेंट है। तो ये हमारा इसमें जो आपका जो 4.2 टेबल। नेक्स्ट टॉपिक है 4.2 प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल। इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि जो मटेरियल होती है उनकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो हम देखते हैं कि we see we choose a material to make an object depending on upon their property. तो यहाँ एक लड़की है जो कि एक टम्बलर बनाने की कोशिश कर रही, गिलास बनाने की कोशिश कर रही है। तो ऐसा हो नहीं सकता, ये पॉसिबल नहीं है कि हम एक गिलास बनाएं जिसमें हम लिक्विड रखने के लिए और उस कपड़े से कपड़े का बनाओ क्लोथ्स का, ऐसा हो नहीं सकता। हमें क्या टम्बलर बनाने के लिए गिलास चाहिए, या प्लास्टिक का हो सकता है, मेटल धातु का हो सकता है और अदर सच मटेरियल का, किसी और मटेरियल का हो सकता है जो कि पानी को रोके रख सके। तो इस प्रकार we see then that we choose a material to make an object depending on its property. तो हम कौन सा मटेरियल चूज करते हैं वो उसकी प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंड करता है। The purpose, और किस उद्देश्य से हम उसको यूज कर रहे हैं। For the object to is to be use, कौन सा उद्देश्य है जिसके लिए हम वस्तु का उसका प्रयोग कर रहे हैं। तो इस प्रकार दूसरी जो प्रॉपर्टी है वो है Appearence. Appearance बनावट। Materials usually look different from each other, जितनी भी वस्तुएं हैं वो एक दूसरे से अलग दिखती है। Wood looks like very different from iron, लकड़ी जो है वो लोहे से अलग दिखती है। Iron appear different from copper और आयरन जो है वो कॉपर और एल्यूमिनियम से डिफरेंट दिखाई देता है। At the same time there may be some similarities between और इसके अलावा उनमें सिमिलरिटीज़ भी होती हैं between iron copper and aluminium similarities ये है कि वे मेटल्स हैं, जबकि वुड लकड़ी है वो लोहे से अलग होती है। तो इस प्रकार यहाँ पे एक एक्टिविटी दे रखी है आपकी बुक्स में, जिसमें एक पाइप है, जिसमें पाइप को अगर हम काटें तो इसमें cutting piece of material to be see अगर हम इस पाइप को लें और उसको काटें तो हमें दिखाई देगा कि इसमें एक लस्चर, एक चमक दिखाई देगी। तो जितनी भी मेटल्स होती हैं वो क्या होती हैं, चमक उनमें होती है। तो Appearence डिफरेंट जो ऑब्जेक्ट होती हैं या मटेरियल होते हैं, जैसे पेपर है, कप बोर्ड है, वुड है और इस तरह की जो मटेरियल हैं उनमें लस्चर नहीं होता है। जबकि ये कॉपर वायर है, एल्यूमिनियम सीट है, इसमें लस्चर होता है, साइन होती है। और आगे जो है material that have such lustre are usually metals. बहुत सारी ऐसी वस्तुएँ जिनमें लस्चर होता है वो ज़्यादातर क्या होती हैं, मेटल होती है, जैसे आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम, गोल्ड, इनमें लस्चर होती है। Some materials often lose their shine and appears dull. और कुछ एक होती हैं कि समय के साथ जो है वो उनकी साइन कम हो जाती है और जो डल हो जाती हैं, जिनकी लस्चर जो है ख़त्म हो जाती है। तो इस प्रकार Hardnes, अगली जो प्रॉपर्टी है वो Hardnes, कठोरता। कौन सी मटेरियल कितनी कठोर है, सॉफ्ट है, तो यहाँ वर्ड है सॉफ्ट। सॉफ्ट किसे कहा जाएगा? The material which can be compressed और स्ट्रेस्ड इजली to called soft. ऐसी वस्तुएँ, ऐसा मटेरियल जिसको हम कंप्रेस करें, दबाएँ या स्ट्रेच करें तो उसे वो उसमें प्रॉपर्टी है कि वो सॉफ्ट होगी। While other materials which are difficult to compress, और ऐसे वस्तुएँ जिनको कंप्रेस करना मुश्किल हो, दबाना मुश्किल हो, वो क्या होती हैं, हार्ड होती हैं। फॉर एग्जांपल कॉटन और sponge soft while iron is hard. लोहा जो होता है वो हार्ड होता है, जबकि कॉटन रुई जो होती है वो सॉफ्ट होती है। तो इस प्रकार अगली जो प्रॉपर्टी है वो है Soluble और Insoluble, घुलनशील और अघुलनशील, विलय और विलय जिसे कहा जा सकता है। Soluble वो होंगी जो पानी में आसानी से घुल जाए और Insoluble वे होंगी जो कि नहीं घुलती हुई हमें मालूम है। तो यहाँ पे एक गिलास बीकर में पानी ले रखा है जिसमें हम अगर लोहा डालें या स्टोन डालें तो जो वो नहीं घुलेगा, जबकि हम इसमें शुगर और सॉल्ट नमक डालें तो घुल जाएगा। What appears but doesn't appear, तो इसमें हम घुलन Soluble और Insoluble का आराम से पता लगा सकते हैं कि जो डिसअपियर हो जाएगा पानी में वो Soluble होगा, जो पानी में डिसअपियर नहीं होगा वो Insoluble होगा। तो इस प्रकार mixing different solid material in waters, यहाँ मिक्सिंग की गई है पानी के साथ कुछ सॉलिड की, हमें बताना है कि सॉल्ट नमक disappear in water does not disappear, हमने यहाँ बताना है कि डिसअपियर हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। Disappear completely in the water, नमक जो पानी में आसानी से घुल जाता है। Sugar disappear completely in the water. Sand रेत है, वो रेत डू नॉट डिसअपियर कम्प्लीटली, अगर हम उसको पानी में घोलें तो नहीं डिसअपियर होगा। चौक पाउडर जो होगा नॉट डिसअपियर, और साडस्ट जो है लकड़ी का बुरादा है वो भी डिसअपियर नहीं होगा। तो ये Insoluble होगा, Insoluble, जबकि chalk powder insoluble, partially soluble और सैंड तो Insoluble और शुगर Soluble, विलय और अविलय। तो इस प्रकार हम देखेंगे कि we we will notice that some substance, कुछ एक सब्सटेंस है कंप्लीटली डिसअपियर्ड और डिजॉल्व इन वाटर, तो ऐसे उनको पदार्थ को बोलेंगे soluble in water. While other substance do not mix, ऐसे हैं जो कि पानी में नहीं घुलते हैं और डिसअपियर नहीं होते हैं, उन्हें Insoluble कहते हैं, उन्हें Insoluble कहते हैं। अगला जो हमारा इसमें है एक्टिविटी कि हम Soluble और Insoluble में solubility of some common liquids in water, liquid का पानी में, और हम इसमें लिक्विड लेंगे जैसे विनेगर है तो मिक्स वेल हो जाता है, लेमन जूस नींबू का पानी, max mixes well, mustard oil नहीं मिक्स होता है, मिक्स वेल और डज नॉट मिक्स। तो यहाँ लिखेंगे हम मिक्स, मिक्सेस वेल और mustard do not mix, coconut oil in water does not mix, kerosene in water does not mix. तो इस प्रकार हमारे जो बुक्स में टेबल दे रखा है, हम आसानी से इसमें Soluble और Insoluble इन दिखा सकते हैं कि कौन सा सब्सटेंस जो Soluble है और कौन सा Insoluble है। फिर अगला जो प्रॉपर्टी है Object में Float और Sink. तो वस्तुएं कुछ एक ऑब्जेक्ट्स हैं जो पानी में तैर जाती हैं और कुछ जो है डूब जाती हैं। तो जिस प्रकार सूखे पत्ते हैं और लकड़ी है वो हमें मालूम है, रुई है तो इसमें वो पानी में Float कर जाती है, जबकि लोहा और लोहा, पत्थर इस प्रकार की जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो पानी में डूब जाती हैं। तो यहाँ पे दिया है some object float in water while other sink in. तो यहाँ पे पत्ता है और लकड़ी का टुकड़ा है, यहाँ चाबी है, कॉइन है और ये स्टोन है, ये पानी में डूब जाते हैं। तो इस प्रकार हम Float और Sink के आधार के ऊपर भी जो मटेरियल हैं उनकी हम टेस्टिंग कर सकते हैं कि वो किस प्रकार के ऑब्जेक्ट हैं। अगला जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो Transparency.
Transparency उसमें तो यहाँ पे एक एक्टिविटी देखिए, लड़का है जिसने बर्फ़ इसमें ऑब्जेक्ट लिखी है, जिसमें उसको बिल्कुल भी दिखाई दे रहा है और इसमें थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा है और इसमें साफ दिखाई रहा है। तो इसी आधार के ऊपर हम बड़े आराम से आप यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि हम कौन सा टॉपिक यहाँ पे, कौन से ऑब्जेक्ट जो है वो ट्रांसपेरेंट हैं और कौन सी जो है वो नॉट ट्रांसपेरेंट हैं। तो ऐसी object the substances material substances which are transparent material कौन होती हैं जिनमें आर पार हमें दिखाई देता है, पारदर्शी जिन्हें हम कहते हैं। Substances और material through which things can be seen are called transparent. ऐसे सब्सटेंस जिनमें हम साफ साफ दिखाई देता हो उसे हम कहेंगे ट्रांसपेरेंट। उसके बाद जो हमारा है opaque, opaque these materials are called, ऐसे सब्सटेंस जिनमें हमें which you do not able to see, materials through which you are not able to see. ऐसे भी मटेरियल हैं जिसमें हम बिल्कुल भी नहीं देख सकते, जैसे स्टोन है, पत्थर है, लकड़ी है, उसके आर पार हम नहीं देख देख सकते हैं, तो उन्हें कहेंगे हम ओपिक। और इस प्रकार के जो सब्सटेंस है उन्हें कहेंगे अपारदर्शी, जिनमें आर पार हमें बिल्कुल ना दिखाई दे। और तीसरा जो है वो है Translucent. Translucent ऐसे भी सब्सटेंस हैं, अगर हम कागज़ लें, पेपर लें, उसके ऊपर हम फैट या ऑयल की दो चार बूंदें डालें तो ऑयली पेपर जो है उसमें से हमें थोड़ा सा दिखाई देता है। स्नो है, बर्फ़ के जो टुकड़े हैं और जो शीशा है उसमें से भी हम अगर उसमें रफ जो शीशा होगा उसमें से हमें थोड़ा थोड़ा दिखाई देता है, तो उस प्रकार के सब्सटेंस को कहेंगे Translucent, पारभासी। तो इस प्रकार हमने तीन प्रकार के सब्सटेंस जो पढ़े वो थे ट्रांसपेरेंट पारदर्शी और ओपेक अपारदर्शी और Translucent पारभासी, जिनमें से हमें थोड़ा सा ही दिखाई देता है, कम दिखाई देता है Appearence. तो इस प्रकार हमारे पास जितने भी मटेरियल हैं उनकी ग्रुपिंग हम क्या कर सकते हैं, उनकी यूज़। तो इसमें हम material different in their appearance, उनकी दिखावट में कुछ एक हैं जो मिक्स हो जाते हैं पानी में, कुछ नहीं होते हैं, कुछ पानी में तैर जाते हैं, कुछ डूब जाते हैं, और कुछ ट्रांसपेरेंट होते हैं, कुछ ओपेक होते हैं, कुछ Translucent होते हैं। Material can be grouped on the basis of similarity, उनकी समानताएं और डिफरेंस, उनकी विभिन्नताओं के, उनके गुणों के कारण, उनमें गुण जो हैं वस्तु में, उसके आधार पर हम वस्तुओं की जो ग्रुपिंग है वो कर सकते हैं। तो इस प्रकार अब हमारा जो समरी इस क्वेश्चन की समरी है जो हमने आज पढ़ा। Object around us are made up of large variety of material. जितनी भी हमारे पास चारों ओर हमारे पास वस्तुएं हैं वो लार्ज वैरायटी ऑफ मटेरियल से बनी होती हैं। Number one, a given material could be use to make large number of object. तो एक ऑब्जेक्ट को बहुत सारे लार्ज नंबरों से बनाया जा सकता है। It is also possible that an object could be made of single material. हम एक सब्सटेंस से भी एक वस्तु बना सकते हैं या लार्ज नंबर से भी हमें कोई वस्तु बना सकते हैं, और many different type of materials. तो बहुत सारी वस्तुओं से भी हम कोई मटेरियल बना सकते हैं। Different materials, different types of materials have different properties. जितने ज़्यादा हम डिफरेंट मटेरियल लेंगे उस सब्सटेंस की प्रॉपर्टी हमें उतनी ज़्यादा ही बढ़ती जाएंगी। सम मटेरियल्स आर शाइनी, कुछ जो मटेरियल्स होते हैं वो शाइनी चमक होती है और कुछ होते हैं उनमें चमक नहीं होती। सम आर रफ, कुछ जिनका सरफेस रफ होता है, कुछ का स्मूथ होता है। और similarly some materials are hard, कुछ मटेरियल्स होते हैं वो हार्ड होते हैं, while some other are soft. तो कोई हार्ड मटेरियल होता है, कोई सॉफ्ट होता है। इस प्रकार some materials are soluble in water, कुछ जो है पानी में विलय हैं और कुछ जो है अविलय हैं। Some materials such as glass, जो ग्लास शीशा है वो ट्रांसपेरेंट है, एयर ट्रांसपेरेंट है, और इस प्रकार सम जो हैं वो लकड़ी है, स्टोन है, मेटल्स हैं वो ओपेक्यू हैं, और सम मटेरियल्स आर Translucent है जिसमें कम हमें आंशिक रूप से दिखाई देता है। तो मटेरियल्स, अगला materials are group together on the basis of similarity. हम उनकी जो मटेरियल है उनकी ग्रुपिंग उनकी समानताओं के आधार पर कर सकते हैं, उनकी विभिन्नताओं में डिफरेंसेस के आधार पर, उनके गुणों की विभिन्नता और गुणों की समानता के आधार पर हम मटेरियल का ग्रुपिंग कर सकते हैं। Things are grouped together for convenience, वो हमारी अपनी सुविधा के लिए भी हम पदार्थों का हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी हैं उस प्रकार भी हम उनकी ग्रुपिंग करते हैं। And to study their property, और उन्हीं उसी के हिसाब से हम उनकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ते हैं। तो ये इस चैप्टर की जो थी समरी थी, इस चैप्टर में हमने क्या-क्या पढ़ा। अब इसमें जो सबसे मेन पॉइंट है वो एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज में मैं आपको यहाँ पे करके बताऊंगा एक्सरसाइज में, और इस वीडियो के अंत में आपको इस पूरे के पूरे क्वेश्चन के जो आंसर हैं वो आपको दिए जाएंगे, जो आपको हेल्पफुल होंगे और जिनको आप बड़े आराम से कर सकते हैं। तो exercise, name five object that can be made of wood. लकड़ी से बनी हुई पांच वस्तुएं जिन्हें आप बड़ी आराम से बता सकते हैं। टेबल है, मेज़, टेबल, चेयर है, डोर है, विंडो है। इस प्रकार आप कोई सी भी जो आपके आसपास की पांच वस्तुएं उनको आप लिख सकते हैं। Number two question, select those object from the following which are shine. तो आपने यहाँ पे glass bowl, plastic toy, steel spoon और कॉटन शर्ट में जो साइन करती है वस्तु उसी को आपने लिखना है। इसके बाद तीसरा question, match the object given below with their material. जिस जिससे ऑब्जेक्ट दिया है, यहाँ पे मटेरियल दिया हुआ है, यहाँ पे बुक है, टम्बलर है, चेयर, टॉयज, शूज़। तो इस प्रकार जिनसे बनी हुई उसको हमने मैच करना है। तो इस प्रकार हम बड़े आराम से उनको मैच कर सकते हैं। तो इसमें आपका एक क्वेश्चन दिया गया है।
तो बुक्स है, बुक्स हमें मालूम है कि वो पेपर से, कागज़ से बनी होती है। टम्बलर जो है गिलास, वो इसमें गिलास से बना होता है। चेयर चेयर कुर्सी आप उसमें प्लास्टिक की भी हो सकती है, लकड़ी की भी हो सकती है, उसे आप अपनी इसमें समझ के अनुसार इसे लिख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन नंबर है, state whether the statement given below are true और फॉल्स। आपने यहाँ पे स्टेटमेंट को पढ़ना है और ट्रू और फॉल्स करके बताना है। स्टोन्स आर ट्रांसपेरेंट, पत्थर जो होते हैं वो ट्रांसपेरेंट होते हैं। वाइल ग्लास is opaque क्यों, तो इसमें गलत है, इसमें रिवर्स लिखा गया है। गिलास जो होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है और स्टोन ओपेक होता है। तो इस प्रकार आप इस जितनी भी स्टेटमेंट हैं इस क्वेश्चन में आप उनको पढ़ें और उनका आंसर आप बड़े आराम से दे सकते हैं। क्वेश्चन फोर में यहाँ ट्रू और फॉल्स दे रखे हैं। Sugar does not dissolve in water, तो चीनी जो पानी में घुलती नहीं है, तो ये रॉन्ग है। ऑयल मिक्सेस विद वाटर, पानी में तेल घुल जाता है, ये भी गलत है। Sand settle down in water, sand जो है पानी में सेटल डाउन हो जाता है, ठीक है। विनेगर डिजॉल्व इन वाटर, ठीक है। तो इस प्रकार आपका क्वेश्चन नंबर फोर है। Question number five, given below the are the names of some object and material. यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट और मटेरियल दिए दिए गए हैं आपके क्वेश्चन में। आपने इनकी क्या करनी है, ग्रुपिंग करनी है। राउंड शेप, गोल से आकृति वाले कौन से हैं, अदर शेप वाले कौन से हैं, ईटेबल खाने वाले हैं और नॉन ईटेबल जो हैं जिन्हें हम नहीं खा सकते। तो इस प्रकार water, basketball, orange, sugar, globe, apple and earthen pitcher, इस प्रकार हमारे पास ये दिए गए हैं। फिर इस प्रकार question number six, list all items known to you that float on water, जो पानी में तैर जाती हैं, और check and see if they will float on an oil और kerosene. List all items known to you, आप अपनी जानकारी के अनुसार लिखें कि कौन कौन सी आइटम हैं जो कि पानी में तैर जाती हैं, जैसे पेपर है, स्पॉन्ज है और कॉटन है, ये पानी में तैर जाते हैं। क्या ये ऑयल और केरोसिन में भी डूब जाते हैं, Float तैर जाते हैं, या इस प्रकार आपने चेक करना है। Question number seven, find the odd one out of the following, chair, bed, table, baby, cupboard. तो ये जितने भी चार जो हैं वो ऑब्जेक्ट हैं वो लकड़ी की बनी हुई हैं और बेबी जो है इसमें ऑड वन है। इस प्रकार rose, jasmine, boat, marigold, lotus, यहाँ बोट जो है वो डिफरेंट है क्योंकि rose, jasmine, marigold name of flower है। Aluminium, iron, copper, silver, sand, तो यहाँ एल्यूमिनियम, आयरन, कॉपर, सिल्वर जो है वो मेटल्स हैं, सैंड जो है नॉन मेटल है। Sugar, salt, sand, copper sulphate, यहाँ शुगर, चीनी, साल्ट, नमक और कॉपर सल्फेट पानी में घुलनशील है जबकि Soluble है, जबकि सैंड जो है Insoluble है। तो इस प्रकार आपके हमने इस पूरे के इस क्वेश्चन को सेवन के सेवन क्वेश्चन को रिवाइज कर लिया, स्टडी कर लिया। अब इसी वीडियो के अंत में आपको इन्हीं क्वेश्चनों के आंसर जो है आपको रिटर्न में दिए जा रहे हैं, जिन्हें आप स्टडी कर सकते हैं और अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। तो इस प्रकार ये वीडियो को देखते रहें। Like and subscribe my channel. Thank you very much.